हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका EDU TERIA पे। मैं प्रवीण कुमार आप लोगों का स्वागत करता हूं आज के इस Objective सेशन में। और किसान जनजातीय आंदोलन और किसान सभा से जुड़े हुए मैंने कई दो तीन वीडियो आपको सब्जेक्टिव में अपलोड कर दिए हैं, जिसके लिंक मैं नीचे प्रोवाइड कर दे रहा हूं डिस्क्रिप्शन में। आप उम्मीद करते हैं कि आपने इस वीडियो को देख लिया होगा। अगर आपने नहीं देखा है तो इन्हें ज़रूर देखें, क्योंकि इन्हें देखने के बाद ही ये Objective वीडियो को आप बनाएंगे तो ज़्यादा मज़ा आएगा, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे प्रश्न एग्ज़ाम में आते हैं, चाहे वो पीसीएस लेवल के हो, चाहे वो किसी भी लेवल के आप एग्ज़ाम देते हैं, तो आधुनिक भारत के इस चैप्टर से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस चैप्टर को, जिसका नाम है जनजातीय एवं किसान आंदोलन तथा किसान सभा से जुड़े हुए इसमें प्रश्न हैं। तो उसे शुरू करते हैं। चलिए आते हैं पहले प्रश्न की ओर। नील दर्पण नाटक के लेखक कौन थे? नील दर्पण नाटक आपको मैंने पढ़ाया था और आप आसानी से उसे गेस कर पा रहे होंगे कि 1860 में जब बंगाल के क्षेत्र में नील आंदोलन हुआ तो उसका वर्णन इसी नील दर्पण पुस्तक में यानी नाटक में विशेष रूप से मिलता है। और इस पुस्तक के लेखक ऑप्शन अगर ध्यान से देखें तो इस ऑप्शन में तारानाथ बंदोपाध्याय, तारानाथ घोष, दीनबंधु मित्र, बंकिम चंद्र चटर्जी। तो इस ऑप्शन में है ऑप्शन नंबर सी दीनबंधु मित्र। इन्होंने ही नील दर्पण नाटक की रचना की, जिस नील दर्पण नाटक से बंगाल में हुए नील आंदोलन का वर्णन मिलता है। अब आते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। आनंद मठ उपन्यास की कथा वस्तु आधारित है चुआर विद्रोह पर, सन्यासी विद्रोह पर, संथाल विद्रोह पर, मुंडा विद्रोह पर। अगर आपने उस वीडियो को ध्यान से देखा है जिस वीडियो का मैंने लिंक प्रोवाइड किया है, तो आप इस प्रश्न के उत्तर को आसानी से दे पाएंगे। आनंद मठ एक उपन्यास है जो कि बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखी गई थी और इसमें मुख्य रूप से सन्यासी विद्रोह का वर्णन मिलता है, जो बंगाल के क्षेत्र में 1760 से और 1800 ईस्वी के बीच में जो है यह विद्रोह चला और इसी का वर्णन जो है सन्यासी विद्रोह में मिलता है। तो आनंद मठ उपन्यास आपको याद रखना है, बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखी गई है और इसमें किसका वर्णन मिलता है तो सन्यासी विद्रोह का वर्णन इसमें विशेष रूप से मिलता है। तो इस प्रश्न का उत्तर भी आप आसानी से बना पाएंगे। अब आते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाली जनजाति का नाम क्या है? ऑप्शन को ध्यान से देखें तो कुकी, नाइकदा, खोंद और भील। मैंने आपको जनजातीय वाले वीडियो में ये बताया था कि विभिन्न जनजातीय विद्रोह हुए थे तो उसके अलग अलग रीज़न थे, खास करके जनजातीय के मामलों में हस्तक्षेप, चाहे वो सामाजिक आर्थिक आधार पे हो चाहे धार्मिक आधार पे हो, किसी मामलों के हस्तक्षेप के आधार पर ही विद्रोह होता था। इसी में ये जो खोंद जनजाति थी, जो विशेष रूप से उड़ीसा की रहने वाली जनजाति थी, इसी जनजाति के मानव बलि प्रथा के जो एक विशेष उनका त्यौहार था, उसे बंद करने का जब निर्णय ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा लिया गया तो उसके बाद इन्होंने विरोध कर दिया था और विद्रोह किया था। तो ये प्रश्न आएगा कि मानव बलि प्रथा को निषेध करने के बाद किस जनजातीय समूह ने अंग्रेजों का बहिष्कार किया या उनके खिलाफ विरोध किया, तो खोंद, जो कि उड़ीसा की जनजाति थी। अब आते हैं चौथे प्रश्न की ओर। संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? संथाल विद्रोह बहुत ही फेमस जनजातीय विद्रोह है जो 1756 में हुआ था। पचपन छप्पन इसका ऑप्शन देता है, तो 1756 में यह विद्रोह हुआ था। और एक प्रश्न भी आता है कि अठारह सौ सत्तावन की इस क्रांति जो हुई थी, माफ़ कीजिएगा यहाँ पे मैंने 1756 कहा, 1856। और यहाँ से एक प्रश्न आता है कि 1856 में जो यह विद्रोह हुआ था तो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उस क्रांति से जस्ट पीछे कौन सा विद्रोह संचालित किया गया था, तो संथाल विद्रोह हुआ था। और इसके नेता जो थे वो सिद्धू और कान्हू थे। ये दोनों भाइयों ने मिलकर के संथाल विद्रोह का नेतृत्व जो है वो किया था। तो 1856 में जस्ट अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से एक वर्ष पूर्व कौन सा विद्रोह हुआ था, तो संताल विद्रोह हुआ था। और इसके नेता जो थे वो सिद्धू और कान्हू थे। जतरा भगत, कीरत सिंह और सिंह राय, इससे कोई लेना देना इनका नहीं है। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। उलगुलान विद्रोह के नाम से किसे जाना जाता है या फिर उलगुलान विद्रोह किससे जुड़ा था? ऑप्शन संथाल विद्रोह, कोल विद्रोह, बिरसा मुंडा विद्रोह, चुआर विद्रोह। तो जो बिरसा मुंडा के नेतृत्व में 1899 में विद्रोह हुआ जनजातियों का, इस विद्रोह को ही उलगुलान विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है। इसे मुंडा विद्रोह भी कहा जाता है। अब आते हैं छठे प्रश्न की ओर। मोपला विद्रोह 1921 में कहाँ हुआ? ऑप्शन है तेलंगाना, मालाबार, मराठावार, विदर्भ। अब यहाँ पे आप राज्य का नाम ढूंढ रहे होंगे क्योंकि मैंने राज्य के आधार पर आपको ये विद्रोह के विभिन्न क्षेत्र दर्शाए थे और उम्मीद करते हैं कि वो मैप आपके अभी तक दिमाग में बसा होगा।
तो वास्तव में जो भारत का ये समुद्री तट क्षेत्र है, इस तटों को नाम दिया गया है। इसी में जो केरल का तट है उसे नाम दिया गया है मालाबार तट। तो चूंकि मोपला विद्रोह 1921 में केरल में हुआ था और चूंकि यहाँ तट का नाम दिया गया है तो ऐसे में इसका सही उत्तर होगा मालाबार तट, जो केरला साइड में था। और इसी तट पर मोपला समूह ने जमींदारों के विरुद्ध एक आंदोलन छेड़ा था जो कि किसान आंदोलन से जुड़ा हुआ है। अब आते हैं सातवें प्रश्न की ओर। सातवां प्रश्न है, मिलान करें। विभिन्न विद्रोह और विद्रोह के क्षेत्र दिए गए हैं। विद्रोह को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो विभिन्न जनजातीय विद्रोहों को नाम दिया गया है, जैसे पाइक विद्रोह, पावना विद्रोह, एका आंदोलन, बिरसा मुंडा विद्रोह। और दूसरी ओर क्षेत्र में देखें तो ओडिशा, बिहार, बंगाल और अवध नाम दिए गए हैं। तो चलिए इसे मैच करते हैं। पाइक और खोंद, मैंने आपको पढ़ाया था कि पाइक और खोंद जो है विद्रोह, उसका संबंध ओडिशा से है। पावना विद्रोह की बात करें तो पावना विद्रोह का संबंध बंगाल से है। एका आंदोलन का संबंध अवध से है और बिरसा मुंडा संबंध बिहार से है, क्योंकि बिहार में ही पहले झारखंड था। अगर वर्तमान में पूछा जाएगा तो इसका संबंध जो है वो झारखंड। अब आते हैं हम लोग आठवें प्रश्न की ओर। आठवां प्रश्न है हमारा, सुमेलित करें। इसमें भी मिलान करना है हमें विभिन्न विद्रोह और विद्रोहों के वर्षों को। विद्रोह को अगर ध्यान से देखें तो विद्रोह है बारदोली सत्याग्रह, संथाल विद्रोह, तेलंगाना विद्रोह और नील विद्रोह। और वर्ष में अगर ध्यान से देखें तो अठारह सौ पचपन छप्पन, उन्नीस सौ छियालीस से इक्यावन, उन्नीस सौ उनसठ साठ और उन्नीस सौ अट्ठाईस है। तो ऑप्शन को अगर मिलान करना शुरू करें तो बारदोली आपने पढ़ा था गुजरात के क्षेत्र में हुआ था और ये 1928 में हुआ था, जिसके नेता थे मुख्य रूप से बारदोली के नेता वल्लभ भाई पटेल थे। संथाल विद्रोह की बात करें तो अभी हम लोगों ने पढ़ा कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से जस्ट पीछे हुआ था, अठारह सौ पचपन छप्पन में सिद्धू कान्हू के नेतृत्व में। तेलंगाना विद्रोह एक ऐसा विद्रोह था जो भारत के स्वतंत्रता के बाद भी चलता रहा था। तो 1946 से 51 जो क्षेत्र था वो तेलंगाना का विद्रोह क्षेत्र था। और नील विद्रोह की बात करें तो प्रमुख किसान आंदोलनों में जाना जाता है बंगाल के इस विद्रोह को, जिसके संबंध में नील दर्पण में वर्णन मिलता है। तो आसानी से आप इसे मैच कर पाए होंगे। बारदोली 1928, संथाल 1856, तेलंगाना 1946 और नील विद्रोह नाइनटीन सॉरी 1860। अब आते हैं नौवें प्रश्न की ओर।
विभिन्न विद्रोहों के नेता का मिलान करें। तो मोपला विद्रोह, खेरा विद्रोह, तेभागा विद्रोह और रमोशी विद्रोह, ये विभिन्न विद्रोह हैं जो कि ब्रिटिश के खिलाफ, इसमें से कुछ जनजातीय हैं तथा कुछ जो है वो किसान हैं। यहाँ पर आपको ये मिलान करना है कि उन आंदोलनों का नेतृत्व किनके द्वारा किया गया। मोपला विद्रोह, मोपला विद्रोह का जो नेतृत्व है वो किया था अली मुसलियार ने। बाद में हालांकि गांधी जी ने भी इस आंदोलन को समर्थन दिया था जो कि 1921 में हुआ था। खेरा विद्रोह जो कि बंगा गुजरात के क्षेत्र में हुआ था और इस विद्रोह का नेतृत्व जो है वो किया था वल्लभ भाई पटेल ने। तेभागा विद्रोह जो कि बंगाल के क्षेत्र में हुआ था और तेभागा का नेतृत्व जो है वो भवन सिंह ने किया था और रमोशी विद्रोह का नेतृत्व चीतड़ सिंह ने किया था। तो उम्मीद करते हैं कि ये समझ में आ गया होगा। फिर से एक बार रिपीट कर लेते हैं। मोपला विद्रोह अली मुसलियार, खेरा विद्रोह वल्लभ भाई पटेल, तेभागा जो है वो भवन सिंह और रमोशी चीतड़ सिंह के द्वारा नेतृत्व में किया गया था। अब आते हैं दसवें प्रश्न की ओर। दसवां प्रश्न है हमारा, रंपा विद्रोह, चुआर विद्रोह, बेघरा विद्रोह और कूका विद्रोह, और इनके क्षेत्र दिए गए हैं बंगाल, पंजाब, आंध्र प्रदेश और गुजरात। इन्हें मिलान करना है। आप सोच रहे होंगे कि ये अधिक से अधिक मिलान करने वाले प्रश्न क्यों आ रहे हैं। वास्तव में मिलान करने वाले प्रश्नों पर अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो उससे एक फ़ायदा ये होता है कि एक साथ आप चार पांच प्रश्नों पर पकड़ बना लेते हैं। तो एक एक करके एक प्रश्न पर पकड़ बनाने से अच्छा है कि एक ही बार पढ़ें और पाँच सात प्रश्नों पर पकड़ आपकी अच्छी बन जाए। तो इसीलिए मैंने मिलान करने वाले प्रश्नों की संख्या को थोड़ा सा बढ़ा करके दिया है। अब आते हैं, देखते हैं रंपा विद्रोह का क्षेत्र कहाँ था। रंपा विद्रोह जो था वो आंध्र प्रदेश में हुआ था। आंध्र प्रदेश रंपा याद होगा, मैप अगर आपको दिमाग में होगा तो। चुआर विद्रोह याद होगा कि बंगाल के क्षेत्र में हुआ था, चुआर भूमिज, ठीक है। बेघरा के विद्रोह की बात करें तो बेघरा जो है वो गुजरात के क्षेत्र में हुआ था और कूका राम सिंह के नेतृत्व में पंजाब में हुआ था। तो आसानी से आप याद कर पाए होंगे कि रंपा आंध्र प्रदेश, चुआर बंगाल में, बेघरा गुजरात में और कूका पंजाब में हुआ था। अब आते हैं ग्यारहवें प्रश्न की ओर। हाल ही में किस विद्रोह ने अपने 200 वर्ष पूरे की पूरे किए हैं? ऑप्शन है खोंद विद्रोह, पाइक विद्रोह, भील विद्रोह, चंपारण विद्रोह। तो मैंने वीडियो में भी बताया था कि पाइक विद्रोह जो कि स्पेशली उड़ीसा में हुआ था 1817 में ये विद्रोह शुरू हुआ था और अभी 2017 जस्ट बीता है। तो ऐसे में 200 वर्ष जो है इस पाइक विद्रोह ने हाल ही में अपने पूरे किए हैं। कुछ बुक में इसे प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के रूप में भी दिखाने का प्रयास किया गया है। अब आ जाइए बारहवें प्रश्न की ओर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन गलत है? कोली विद्रोह गुजरात में हुआ था, चुआर विद्रोह मध्य प्रदेश में हुआ था, कुकी विद्रोह मणिपुर में हुआ था और पावना विद्रोह बंगाल में हुआ था। यदि आपको कुछ चीज़ें याद हों, जैसे आपको अगर ये याद हो कि कोली विद्रोह गुजरात में हुआ तो, तो पहले उसको टिक कर लें। कुकी विद्रोह मणिपुर में हुआ था तो इसे भी टिक कर लें। पावना विद्रोह बंगाल में हुआ था, ये भी टिक कर लें। ये जो चुआर विद्रोह है ये मध्य प्रदेश में नहीं हुआ था बल्कि यह बंगाल में हुआ था। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही है उत्तर है कि इसमें सभी में गलत कौन है, तो वह जो है बी है ऑप्शन है, क्योंकि चुआर विद्रोह का जो क्षेत्र था वो मध्य प्रदेश नहीं था बल्कि बंगाल था। अब आ जाते हैं तेरहवें प्रश्न की ओर। तेरहवां प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित घटनाओं को क्रम के अनुसार सजाइए, अर्थात जो विद्रोह पहले हुए उन्हें पहले बताइए तथा जो बाद में हुए उन्हें बाद में सजाइए। ऑप्शन है आपके सामने नील विद्रोह, संथाल विद्रोह, दक्कन विद्रोह और मोपला विद्रोह। ये प्रीवियस ईयर के प्रश्न हैं। अब इनके डेट आपको याद होने चाहिए। नील विद्रोह को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो 1860, संथाल विद्रोह, चूंकि संथाल विद्रोह जो है वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले हुआ था और नील विद्रोह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के जस्ट बाद हुआ था। तो संथाल विद्रोह 1855-56, दक्कन विद्रोह 1875 में महाराष्ट्र के क्षेत्र में हुआ था और मोपला विद्रोह 1921 में हुआ था। तो अगर ये आपको डेट याद है तो आप आसानी से अरेंज कर पाएंगे। तो सबसे पहले होगा संथाल विद्रोह, फिर होगा नील विद्रोह, फिर होगा दक्कन विद्रोह और फिर होगा मोपला विद्रोह। 2134। तो इस ऑप्शन में अगर आप देखेंगे तो बी ऑप्शन वो है जो इस चीज़ की पुष्टि करता है कि 2134। तो इस तरह से इसका उत्तर होगा बी। अब आ जाते हैं चौदहवें प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान गटकरी विद्रोह का केंद्र था? बिहार शरीफ, कोल्हापुर, सूरत, सिलहट। तो आपको याद होगा कि मैंने बताया था कि गटकरी जो क्षेत्र था वो महाराष्ट्र का क्षेत्र था और महाराष्ट्र में गटकरी विद्रोह हुआ था। और महाराष्ट्र में अगर ध्यान से देखें तो महाराष्ट्र का ऑप्शन अगर इसमें देखेंगे तो कोल्हापुर है। और मैंने गटकरी के संबंध में बताया भी था कि ये जो थे वो मुख्य रूप से मराठों के सैन्य सिपाही थे, जिन्हें ब्रिटिश द्वारा निकाल दिए जाने के बाद इन्होंने विद्रोह कर दिया था। तो गटकरी विद्रोह जो है वो कोल्हापुर में हुआ था, महाराष्ट्र में हुआ था।
अब आ जाइए पंद्रहवें प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? आत्मसम्मान विद्रोह के नेता ईवी रामास्वामी थे। पागलपंथी विद्रोह के नेता कर्म शाह एवं टीपू मीर थे। तेभागा आंदोलन के नेता भवन सिंह थे और खेरा विद्रोह के मुख्य नेता महात्मा गांधी थे। तो इन ऑप्शन को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पहला भी सही है, दूसरा भी सही है और तीसरा भी सही है। इसमें जो सही नहीं है वो डी है, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर होगा डी, क्योंकि खेरा विद्रोह के जो मुख्य नेता थे वो महात्मा गांधी नहीं थे बल्कि वल्लभ भाई पटेल थे। हालांकि महात्मा गांधी का उन्हें समर्थन प्राप्त था, लेकिन चूंकि मुख्य नेता पूछा जा रहा है इसलिए उसके मुख्य नेता थे वल्लभ भाई पटेल। और ऊपर वाले तीनों हंड्रेड परसेंट सही हैं, ऐसे में आप चूज़ भी कर सकते हैं कि ऊपर वाले तीनों सही हैं तो चौथा ऑप्शन जो है वो गलत होगा। आ जाइए सोलहवें प्रश्न की ओर। अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना कब हुई? मैंने जस्ट ही आपको वीडियो अपलोड किया किसान सभा एवं मजदूर सभा, और इसमें मैंने बताया था कि अखिल भारतीय किसान सभा का जो स्थापना है वो लखनऊ में हुआ था और 1936 में स्वामी सहजानंद सरस्वती की अध्यक्षता में किया गया था। तो इस प्रश्न के उत्तर को आप आसानी से बना पाएंगे कि 1936 में, हालांकि पहले इसका नाम किसान कांग्रेस रखा गया, बाद में इसे अखिल भारतीय किसान सभा का नाम दिया गया। अब आते हैं सत्रहवें प्रश्न की ओर। प्रथम कारखाना अधिनियम किस गवर्नर के काल में आया? अब चूंकि प्रश्न आपका है कि किसके काल में आया, और अगर आपको ये याद है कि प्रथम कारखाना अधिनियम कब आया था तो आया था 1881 में। और प्रथम कारखाना अधिनियम आया तो आप ये ध्यान दीजिए कि इस समय कौन थे ब्रिटिश गवर्नर जनरल या वायसराय, तो वो थे लॉर्ड रिपन। रिपन 1881 में ब्रिटिश गवर्नर थे, तो इसलिए गवर्नर जनरल के रूप में लॉर्ड रिपन के समय ही प्रथम कारखाना अधिनियम आया था। आते हैं अठारहवां प्रश्न, अखिल भारतीय किसान सभा के अध्यक्ष कौन थे? अखिल भारतीय किसान सभा अभी मैंने बताया कि 1936 में गठित हुआ और लखनऊ में गठित हुआ, और इस अखिल भारतीय किसान सभा के जो अध्यक्ष थे, ऑप्शन है सच्चिदानंद सिन्हा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सहजानंद सरस्वती, इनमें से कोई नहीं, तो सही उत्तर है सहजानंद सरस्वती। इन्हीं की अध्यक्षता में जो है अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किया गया था।
ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन 1920 में ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन का गठन जो है किया गया और इसके जो पहले अध्यक्ष बने थे, ऑप्शन है एन एम जोशी, लाला लाजपत राय, सरदार वल्लभ भाई पटेल, महात्मा गांधी। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है लाला लाजपत राय। हालांकि इसके संस्थापक जोशी जी थे, लेकिन चूंकि पूछा जा रहा है कि प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो प्रथम बैठक की अध्यक्षता जो है वो लाला लाजपत राय ने की थी। तो ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन के प्रथम अध्यक्ष थे 1920 में लाला लाजपत राय। चलिए दोस्तों आते हैं बीसवें प्रश्न की ओर, जो है हमारा चंपारण सत्याग्रह का मूल कारण क्या था? अंग्रेजों द्वारा मील मजदूरों का दमन करना, तीन कठिया प्रणाली, नील जमींदारों द्वारा लगाए जाने वाला अधिक कर, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर चूंकि प्रश्न आया है कि चंपारण सत्याग्रह का मूल कारण क्या था, तो यहाँ प्रश्न ही यही है कि अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा होगा तो मैंने बताया था कि चंपारण सत्याग्रह में तीन कठिया प्रणाली का विरोध किया गया था। ये तीन कठिया प्रणाली क्या था? तो ये था कि 20 कट्ठे में से तीन कट्ठे नील की खेती करना अनिवार्य था। तो इस प्रश्न का तो उत्तर सही सही होगा तीन कठिया प्रणाली। और चूंकि इस प्रणाली को ब्रिटिश द्वारा ज़बरदस्ती लागू किया जा रहा था, तो इसी का विरोध जो है गांधी जी के नेतृत्व में हुआ था। और गांधी जी का भारत में यह प्रथम सत्याग्रह था और उन्होंने यहाँ से किसान आंदोलन को राष्ट्रीय आंदोलन के रूप में परिणत करने का कार्य किया था और एक बहुत ही महत्वपूर्ण और मील का पत्थर साबित हुआ भारतीय आधुनिक इतिहास में स्वतंत्रता संग्राम की दृष्टि से यह आंदोलन। तो उम्मीद करते हैं कि ये जो 20 प्रश्न आपने देखे अच्छे से आपको समझ में आ गए होंगे और अच्छे से आप इसको बना भी पाएंगे। और जो वीडियोस मैंने आपको सब्जेक्टिव बनाए थे, अगर उसे आपने ध्यान से देखा होगा तो बहुत ही आसानी से इन प्रश्नों का उत्तर आपने दे दिया होगा। अब एक प्रश्न जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, इसके बाद उस प्रश्न का उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के भेजेंगे। प्रश्न ये है कि चंपारण सत्याग्रह के बाद गांधी जी ने कौन सा आंदोलन किया था, कहाँ आंदोलन किया था और आंदोलन का नाम क्या था चंपारण सत्याग्रह के जस्ट बाद। तो उत्तर कमेंट बॉक्स में डालें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करते हैं कि ये प्रश्न उत्तर बना करके आपको मज़ा आया होगा। धन्यवाद एडुटेरिया से जुड़ने के लिए और इस वीडियो को देखने के लिए।